हेलो दोस्तों, welcome back free circuit lab में स्वागत है। आज टाइम है रिव्यू की, साथ में है एक multimeter true R M S Sunshine D T eight ninety N. True R M S measurement, intelligent anti burning, frequency measurement, temperature measurement, induction electroprobing. तो ये सब क्या है भाई, क्या रॉकेट साइंस है इसके अंदर, चलिए देख लेते हैं। पहले मिल जाता है ये multimeter, इसके नीचे है यूजर मैनुअल और वारंटी कार्ड। उसके साथ आपको मिलता है एक बैटरी इसमें लगाने के लिए, और इसके साथ दो प्रोब मिलता है, एक टेम्परेचर के लिए और एक आपका वोल्टेज टेस्टिंग के लिए। एनीवे, और कुछ खास है नहीं इसके अंदर। तो फास्ट प्रोब्स को देख लिया जाए। प्रोब्स में दो कैप ऐसे लगाया हुआ है और इसके अंदर इस तरह की प्रोब मिलता है और इस साइड में भी दो कैप लगा हुआ है। एनीवे, तो इस बैटरी को इंस्टॉल करना है मीटर के अंदर। मीटर को खोल लेते हैं। मीटर के पीछे आपको बैटरी कंपार्टमेंट मिलता है। यहाँ पर जस्ट यहाँ पर प्लस माइनस देख के कनेक्ट करना है, क्योंकि हमें अभी तक पता नहीं है इसके अंदर बैटरी उल्टा लगाने की प्रोटेक्शन है कि नहीं। खैर हम लोग इसका बोर्ड को खोल के देखेंगे तो फिर पता चल जाएगा वीडियो के एंड तक कि इसमें प्रोटेक्शन है कि नहीं। तो अभी प्लस माइनस ठीक करते हुए लगाते हैं। इसमें ऐसा स्टैंड मिलता है तो इसके चलते आपको मेजरमेंट में काफ़ी सुविधा होगी। आप टेबल में इसको ऐसे रख के बाकी आपका सारा काम कर सकते हैं। ये ब्लैक प्रोब लगेगा कॉम में और ये वोल्ट ओहम हर्ज बाकी सारे फंक्शन की प्रोब है ये रेड प्रोब। और बाकी यहाँ पर मिली एम्पियर और टेन एम्पियर की पोर्ट है, ये दोनों करंट टेस्टिंग के लिए है। जस्ट मीटर को ऑन करते हैं तो फास्ट लुक ये रहा। तो फास्ट वोल्टेज टेस्टिंग कर लेते हैं। टू वोल्ट में दिया, ये डेढ़ वोल्ट की बैटरी माप लेते हैं। एनीवे मैंने उल्टा लगाया तो माइनस आ रहा है। और यहाँ पर खास बात क्या है, यहाँ पर बार ग्राफ भी है, देखिए नीचे में एक ग्राफ आ रहा है। और यहाँ पर कैमरा में कुछ अजीब सी फ्लिकरिंग आ रही है डिस्प्ले में, तो ये नॉर्मल आंखों से देखने से नहीं आता है, ये बस डिस्प्ले की रिफ्रेश रेट है, वो कैमरा की फ्रेम रेट के साथ कुछ कर रहा है इसलिए आ रहा है। बिल्कुल गायब हो चुका है लाइट ऑफ करते ही। एनीवे, तो भाई इसका प्राइस बता देते हैं कि ये ट्वेल्व नाइन्टी एट में बिकता है एक साइट में, मैं दिखाऊंगा, इसके डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा। और ये टेम्परेचर की जो प्रोब है ये इसका एक की फीचर है जो दूसरा multimeter में ज़्यादातर देखने को नहीं मिलता है। यहाँ पर आप लोग डिग्री सेंटीग्रेड और डिग्री फ़ारेनहाइट में टेम्परेचर माप सकते हैं। एनीवे, तो पहले दूसरा कुछ फंक्शंस को टेस्ट कर लिया जाए। यहाँ पर पहला फंक्शन है एच एफ ई, ये ट्रांजिस्टर का जो गेन है, मतलब बेस में कितना करंट देने से कलेक्टर में कितना आएगा उसका जो रेशियो है उसका माप सकता है ये। जैसे इस B C five forty seven transistor के लिए इसका बीटा माप लेते हैं तो ये एन पी एन है, एमीटर बेस कलेक्टर सब मिला के आपको लगाना होगा। जो कनेक्टिविटी इशू येलो मीटर के साथ आती थी, इसमें कनेक्ट नहीं होती थी, वो प्रॉब्लम इसमें बिल्कुल नहीं है। तो फ्रेंड्स एच एफ ई साढ़े तीन सौ का मतलब ये है कि इसका कलेक्टर से अगर आप लोग कुछ मिली एम्पियर करंट लेना चाहते हैं तो उसका साढ़े तीन सौ गुना कम करंट आप बेस में दोगे तो भी चलेगा, और उससे ज़्यादा देंगे तो तो चलेगा ही, नो प्रॉब्लम। तो इस तरह से जो ट्रांजिस्टर्स है उसका गेन फैक्टर मापा जाता है। इससे आप लोग चूज कर सकते हैं कि आपका सर्किट में इस, इस ट्रांजिस्टर की बेस में कितना रेजिस्टेंस लगाने से आपका काम चलेगा।
और उसके बाद जो वोल्टेज मेजरमेंट की फंक्शंस है ये तो सब multimeter में रहता है, 200 milli volt, 2 volt, 20 volt, 200 volt, 1000 volt, तो ये तो सब multimeter में रहता है। उसके बाद एक खास फीचर है ये हर्ज मेजरमेंट की, जो आपका घर की एसी लाइन में जो करंट आती है उसकी जो फ्रीक्वेंसी है हम जानते हैं 50 हर्ज होती है, लेकिन इसको आप वेरीफाई कर सकते हैं इस मीटर से। तो देखिए मैं यहाँ पर प्रोब लगाया 220 वोल्ट में, यहाँ पर 220 वोल्ट दिखा रहा है। हर्ज लेना चाहता हूँ तो यहाँ पर मुझे इसको दबाना पड़ेगा, तो ये देखिए 50.0 हर्ज दिखा रही है, मतलब कि हमारा घर की लाइन में पूरा 50 हर्ज आ रहा है, नो प्रॉब्लम। और एक ख़ास बात इसकी ये है कि ये बहुत कम वोल्टेज तक एसी को माप सकता है, जो आपको दूसरा मीटर में नहीं मिलता है। ओनली 200 वोल्ट की रिजोल्यूशन मिलता है यहाँ पर, और इसमें बहुत कम वोल्टेज तक भी आप माप सकते हैं, 20 वोल्ट तक एसी को मापा जा सकता है इस मीटर से। तो इसमें ये फुल स्केल में 19.99 दिखाएगा। तो ये 2000 काउंट की multimeter है। और यहाँ पर जो 20 वोल्ट है इसमें जो एसी की एक्यूरेसी मिलेगी आपको 0.01 वोल्ट की एक्यूरेसी मिलेगी, जो इस मीटर में ओनली 0.1 वोल्ट की मिलता था। और नेक्स्ट फीचर यहाँ पर है एनसीबी, मतलब कि नो कॉन्टैक्ट वोल्टेज टेस्ट। ये कोई तार के अंदर जो लाइव वोल्टेज है उसको ये कॉन्टैक्ट ना बना के ही माप सकता है कि इसमें लाइव आ रही है। तो इस तरीके से ये काम करता है। ये जितना एसी के पास जाएगा इसका बीप का जो स्पीड है वो बढ़ जाएगा, और जितना ये दूर जाएगा उतना कम स्पीड में बीप करने लगेगी। और इसी चीज़ को इसके ऊपर में लिखा गया था इंडक्शन इलेक्ट्रोप्रोबिंग। ये कोई रॉकेट साइंस नहीं है, ये बस यही टेस्टर है, इसी को ये ऐसा नाम से लिखा गया है। नेक्स्ट मोड है एसी एम्पियर मापने का। तो यहाँ पर 20 माइक्रो एम्पियर से शुरू होती है, ये 10 एम्पियर तक जाती है। तो यहाँ पर जो मिली एम्पियर की स्लॉट है इसमें प्रोब को लगाना होगा करंट मापने के लिए। उसके बाद दोस्तों ये इतना रेंज तक आप इस पोर्ट से माप सकते हैं 200 मिली एम्पियर तक। उसके बाद जब 10 एम्पियर में देंगे तब आपको इस प्रोब को खोल के इस 10 एम्पियर वाली प्रोब में लगाना होगा। ये दोनों ही प्रोब फ्यूज्ड है। यहाँ पर देखिए फ्यूज्ड लिखा हुआ है, इसका मीनिंग क्या होता है। अगर आपने यहाँ पर दे के कोई बैटरी में की वोल्टेज अगर टेस्ट करने जाते हैं तो इसके अंदर फ्यूज उड़ जाएगा और इसकी सर्किट में कोई जो रेजिस्टेंस वगैरह है उसको नहीं जलाएगा। अगर कोई दूसरा multimeter की बात की जाए तो यहाँ पर अगर आप लोग करंट मोड में दे के कोई बैटरी की वोल्टेज वगैरह चेक करने जाते हैं तो इसके अंदर की रेजिस्टेंस उड़ जाती है और ये बाद में कभी करंट को सही रीडिंग से माप नहीं पाती है और किसी किसी केस में ये करंट रीडिंग बिल्कुल ही काम करना बंद कर देता है। लेकिन इन सब मीटर के लिए क्या होता है, ये महंगा होने के कारण इसमें ये प्रोटेक्शन दिया गया है। इसके अंदर फ्यूज को बदल देंगे तो ये वापस उतनी ही एक्यूरेसी पे चलेगी, कोई भी फ़र्क इसके अंदर नहीं पड़ेगी। नेक्स्ट मोड में हमारा टेम्परेचर की, यहाँ पर डिग्री सेंटीग्रेड और डिग्री फ़ारेनहाइट ये सब ऑप्शन है यहाँ पर। ओके, तो यहाँ पर मैं इस प्रोब को लगा लूँगा। तो इसका जो ब्लैक वाला है ये कम में जाती है और रेड वाला है ये इस वाले रेड कनेक्टर में लगती है। उसके बाद ये टेम्परेचर दिखाएगा, तो जस्ट डिग्री सेंटीग्रेड सिलेक्ट कर लेते हैं। तो ये 35 डिग्री सेंटीग्रेड दिखा रही है। इसको अगर मैं हाथ से गर्म करूँ तो ये धीरे धीरे बढ़ने लगेगा। ओके, तो ये कैसे काम करती है, ये के टाइप थर्मोकपल है। इसके अंदर अगर कोई हीट जाती है तो ये जो है थोड़ा सा मिली वोल्ट ड्रॉप बनाता है और उसको ही मापा जाता है इसके अंदर सर्किट में।
तो भाई ये टेम्परेचर की फीचर बहुत ही ज़्यादा यूजफुल होने वाली है। आपका सोल्डरिंग आयरन ठीक तरीके से पूरा टेम्परेचर तक गर्म हो रहा है कि नहीं ये देखने के लिए। और दोस्तों इसका जो वर्किंग प्रिंसिपल मैंने बताया था उसको भी वेरीफाई कर लिया जाए तो मैं 200 मिली वोल्ट रेंज में दिया। उसके बाद इसकी अगर थर्मोकपल की वोल्टेज चेक किया जाए तो देखिए जैसे ही मैं इसको हीट करता हूँ तो कुछ मिली वोल्ट यहाँ पर जनरेट होती है। तो यही मिली वोल्ट कॉरेस्पॉन्डिंग होती है इसकी टेम्परेचर की, और ये 1000 डिग्री तक टेम्परेचर को ले सकता है। तो नो प्रॉब्लम, कितना भी टेम्परेचर आप मापिए 1000 डिग्री के अंदर। और इसी चीज़ को ये कन्वर्ट करती है डिग्री सेंटीग्रेड और डिग्री फ़ारेनहाइट की वैल्यू में। तो अगर आप लोग इस तरह की थर्मोकपल खरीद सकते हैं, उसके बाद इस तरह की जो छोटा वाला मीटर्स है इसमें भी टेम्परेचर माप सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा कैलकुलेशन करना होगा, वो आपको खुद से करना होगा। तो वो कैलकुलेशन अभी समझाना पॉसिबल नहीं है, जस्ट मैं आपको दिखा देता हूँ कि ये इस मीटर के साथ भी वर्क करता है। तो इस बात पे एक लाइक तो बनता है कि आपको ये चीज़ नया सीखने को मिला इस वीडियो से। और हाँ भाई, इस मीटर में आपको दिखा कि इसमें बैकलाइट है, तो ये मैंने खुद लगाया था, लेकिन इस मीटर के साथ बैकलाइट इनबिल्ट आता है। तो इस होल्ड वाले बटन को दबा के रखेंगे तो बैकलाइट इसकी जल जाती है और ये टेन सेकेंड बाद ऑटोमेटिक ऑफ होती है। और इनफैक्ट इस मीटर में भी ऑटो पावर ऑफ की फीचर है, देखिए ए पी ओ लिखा हुआ है, ये दस मिनट अगर चलता रहता है तो ऑफ हो जाता है। लेकिन इस चीज़ को अगर आप लोग ऑन छोड़ देते हैं तो ये हमेशा के लिए ऑन ही रहेगा जब तक आपका ये बैटरी ख़त्म ना हो जाए। तो इस मीटर में ये फीचर ज़्यादा है कि ये ऑटोमेटिक ऑफ हो जाती है। और इस मीटर में एक और ख़ास बात यह है कि यहाँ पर रीडिंग को होल्ड किया जा सकता है। इस डिस्प्ले में जो रीडिंग है इसको आप लोग फ्रीज कर सकते हैं, तो ये बैटरी को खोल देने से भी ये रीडिंग बिल्कुल ऐसा ही रहेगा। आप अगर प्रोब भी खोल दीजिए तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं, ये रीडिंग यहाँ पर ऐसा ही रहेगा। तो इस रीडिंग को आप बाद में रीड कर सकते हैं, मतलब आप कोई काम कर रहे हैं, इस रीडिंग को आपको फ्रीज करके रखना है कुछ एक या दो मिनट तक, तो आप ये कर सकते हैं। उसके बाद इसको देख के आप वहाँ पर आपका कैलकुलेशन वगैरह जो भी करना है कर सकते हैं। उसके बाद इसको वापस से नॉर्मल करने के लिए होल्ड बटन को दोबारा दबाना होगा, तो ये नॉर्मल हो जाएगा। इसकी वारंटी कार्ड में वन ईयर की वारंटी लिखा गया है और इसका जो यूज़र मैनुअल है इसको हम लोग देख लेते हैं। तो यहाँ पर कुछ चीज़ें लिखा हुआ है इसके बारे में, कैसे यूज करना है वगैरह वगैरह, आप इसको देख के पढ़ सकते हैं। यहाँ पर रिजोल्यूशन वगैरह लिखा हुआ है, क्या क्या फीचर्स है ये भी यहाँ पर लिखा हुआ है, और कितना मोड में क्या रिजोल्यूशन देता है ये यहाँ पर देख सकते हैं, और इसको कैसे यूज करना है कुछ इन्फॉर्मेशन यहाँ पर दिया हुआ है। एनीवे अब चलिए इसको एक कैपेसिटी मेजरमेंट मोड में देखिए, कुछ कैपेसिटर मापते हैं। तो यहाँ पर मिली फैराड रेंज जो है ये कैपेसिटी मेजरमेंट है। कैपेसिटी मेजरमेंट के लिए इसका रेड प्रोब यहाँ पर रहेगी और एक छोटा कैपेसिटर से टेस्ट किया जाए। यहाँ पर एक पिन में आप लोग हाथ लगा सकते हैं, लेकिन दूसरा पिन को छोड़ के रखना है। और ये देखिए 72 नैनोफैराड दिखा रहा है और ये एक्चुअल में 100 नैनोफैराड की कैपेसिटर है, ये 104 वैल्यू की है। तो क्या ये मीटर रीडिंग गलत दिखा रहा है? चलिए देखते हैं दूसरा मीटर से।
तो भाई ये है इस मीटर का बड़ा भाई, ये इसका मॉडल नंबर DT17N है। इसका भी रिव्यू वीडियो बना हुआ है। इसमें बहुत सारे फीचर्स यहाँ पर दिया हुआ है और ऑटो मोड है पूरा multimeter. यहाँ पर जो मैनुअल है आपको 220 ये सब सिलेक्ट करना पड़ता है, यहाँ पर सब कुछ ऑटो हो जाती है। तो इसका दाम थोड़ा सा ज़्यादा है उससे, तो ये भी आप ले सकते हैं। एनीवे यहाँ पर कैपेसिटी मेजरमेंट मोड को सिलेक्ट करते हैं। ये हुआ नैनो फैराड मोड, तो इसको यहाँ पर लगाते हैं और इसमें आपको वैल्यू मिल रहा है 67 के आसपास। तो देखिए ये चीज़ बिल्कुल सही दिखा है, इस मीटर में 70 के आसपास दिखाया था। तो ये कैपेसिटर फॉल्टी है, ये पूरा 100 नैनोफैराड नहीं है। कोई दूसरा कैपेसिटर भी टेस्ट कर लिया जाए। ये 16 वोल्ट 220 माइक्रोफैराड की है, तो इसको पहले शॉर्ट करना होगा। इसका जो दो पिन है इसको ऐसे लगा के शॉर्ट कर देना होगा। उसके बाद इसकी दो पिन के साथ इसको ऐसे कनेक्ट करना होगा। तो ये थोड़ा सा टाइम लेगा, इस कैपेसिटर को ये चार्ज करेगा। और देखिए माइक्रोफैराड मोड सेलेक्ट हो चुका है और ये 0.244 मिलीफैराड दिखाया, मतलब कि 244 माइक्रोफैराड ये बता रहा है। तो ये काफ़ी करीब है। और यहाँ पर इसको भी ऐसे ही शॉर्ट कर लेते हैं। ये 470 माइक्रोफैराड की है, इसको भी माप के दिखाया था 0.4 मिलीफैराड आना चाहिए और बिल्कुल सही 482 मिलीफैराड आ रहा है। तो इस तरीके से आप लोग कैपेसिटर भी इससे मेजरमेंट कर सकते हैं।
और इंटरेस्टेड लोगों के लिए बता दूं कि ये कैपेसिटर मेजरमेंट की मोड में कैपेसिटर के अंदर एक ट्रायंगल वेव इंजेक्ट करता है, जिसके चलते ये इसकी टाइम पीरियड को मापता है या फिर इसकी कोई रिएक्टेंस या फिर कुछ माप के इसकी कैपेसिटर की वैल्यू को माप लेता है। तो मोस्ट प्रोबेबली ये इस कैपेसिटर को चार्ज डिस्चार्ज करता रहता है और इसका जो टाइम लग रहा है इस टाइम को माप के ये कैपेसिटर की वैल्यू माप रहा है।
दोस्तों और एक विचित्र चीज़ आपको दिखाया जाए, यहाँ पर जो टी आर एम एस लिखा हुआ है इसका मीनिंग क्या है। यह है true R M S. True R M S का मीनिंग आपको अभी समझाऊंगा। यहाँ पर देखिए ट्रू स्लैश ए वी जी लिखा हुआ है, मतलब true R M S slash average. ये एसी की जो वोल्टेज मापता है वो ट्रू आर एम एस और एवरेज दोनों मोड में माप सकती है। ये दोनों मोड का जो सिस्टम है ये मैं दिखा देता हूँ। इसको देखने के बाद आपको पता चलेगा कि ये ट्रू आर एम एस कितना यूजफुल है। मेरा इस बोर्ड में पावर सप्लाई आ रहा है एक यूपीएस से, तो इससे मैं डीसी दे सकता हूँ और इन्वर्टर की जो आउटपुट है स्क्वायर वेव एसी वो भी दे सकता हूँ यहाँ पर। तो देखिए अभी इसमें दोनों ही मीटर में सेम रीडिंग दिखा रहा है, लेकिन अगर करंट चली जाती है और इसका जो यूपीएस मोड है वो ऑन हो जाती है तो यहाँ पर इस मीटर की रीडिंग तो सही रहता है 220 के आसपास ही, लेकिन इस मीटर का रीडिंग घट के 143 हो जाती है। तो क्या यूपीएस कम वोल्टेज जनरेट कर रही है? नहीं, क्योंकि यूपीएस की जो वेव फॉर्म होती है वो बिल्कुल साइन वेव नहीं होती है। इसके कारण यहाँ पर वोल्टेज जो है ये ठीक नहीं दिखा पाती है, क्योंकि ये साइन वेव में कैलिब्रेटेड रहती है। लेकिन ये क्योंकि टी आर एम एस मीटर है, ट्रू आर एम एस है, तो ये इस वेव फॉर्म के अंदर कितना पावर है उसका ट्रू पावर को ये माप लेता है। तो इसीलिए ट्रू आर एम एस इतना इफेक्टिव है। और इसका अगर मैं एवरेज में सिलेक्ट कर दूँ तो ये बिल्कुल इसी वैल्यू को दिखाता है जो इस मीटर में कैलिब्रेटेड है, ये एवरेज वैल्यू को मापता है। तो ये मीटर दोनों माप सकता है, एवरेज और ट्रू आर एम एस। तो भाई ये तो बिल्कुल एक सही फीचर है इस मीटर के अंदर। तो फ्रेंड्स हो गया काफ़ी बातें इसकी फीचर्स को लेके। अब चलिए इसका इनसाइड देखेंगे, अंदर में सर्किटरी कैसा है और किस तरह की चीज़ें दिया गया है। ये तेरह सौ रुपये में ख़रीदना कुछ अच्छा ऑप्शन है कि नहीं, ये हम लोग वेरीफाई करेंगे। तो चलिए इसको खोल लेते हैं।
तो भाई ये रहा इसका इनसाइड। यहाँ पर देखिए एक चिप मिल रहा है एक ब्लैक बल्ब के अंदर, और इस तरह की चिप ही ज़्यादातर multimeter में मिलता है। यहाँ पर एक एट मेगाहर्ट्ज़ की क्रिस्टल है, तो ये क्रिस्टल की फ्रीक्वेंसी से रन करती है, तो ये बहुत ही ज़्यादा स्टेबल होगा। और इसकी जो रेजिस्टेंस वगैरह है यहाँ पर, ये सब मेल्फ रजिस्टर है। मेल्फ कोई हाई लेवल की चीज़ें नहीं है, ये बस नॉर्मल रजिस्टर के तरह ही होती है, लेकिन यहाँ पर दो साइड में दो पिन के बदले में दो फेस रहती है, तो ये इस ये कहलाता है मेल्फ रजिस्टर, यानी मेटल ऑक्साइड लीडलेस फेस। तो ये एक नया चीज़ है। और जो बैटरी की प्रोटेक्शन की बात कर रहा था, इन दोनों पिन में बैटरी लगती है वी प्लस वी माइनस, और वी माइनस में देखिए एक जेनर डायोड की तरह डायोड लगा हुआ है, तो ये डायोड ही प्रोटेक्शन है आपका, जो वोल्टेज की प्रोटेक्शन। बैटरी अगर उल्टा लगाते हैं तो ये डायोड कंडक्ट नहीं करेगी, सर्किट को ऑफ रखेगा और इसको ख़राब नहीं होने देगा। और इसके बगल में एक ट्रांजिस्टर मिलता है, इसके थ्रू ही करंट जा रही है, तो ये प्रोबेबली ऑटो ऑफ फीचर्स को कंट्रोल करता है। इसका बेस में कुछ सिग्नल आता है आईसी से या फिर कोई रजिस्टर कैपेसिटर से। नीचे के साइड में देखेंगे तो दो साइड में दो फ्यूज मिल रहा है, ये है 200 मिली एम्पियर की फ्यूज है और ये है 10 एम्पियर की फ्यूज। तो इन दोनों फ्यूज में से कोई एक कट जाए तो आपका मिली एम्पियर या फिर 10 एम्पियर की जो स्लॉट है वो काम करना बंद कर देगा। और यहाँ पर एम्पियर मेजरमेंट के बिल्कुल पास ही दो डायोड देखने को मिलता है। ये प्रॉब्लम एक प्रोटेक्शन है, दो बैक टू बैक डायोड है, पॉजिटिव नेगेटिव एक साथ है, इसका नेगेटिव पॉजिटिव एक साथ है। तो इस तरह के डायोड रहने का मतलब यह है कि ये वोल्टेज को क्लैंप करेगा 0.7 वोल्ट के आसपास। अगर किसी कारण से एम्पियर स्लॉट में कोई ज़्यादा वोल्टेज आ जाए तो ये उस वोल्टेज को लिमिट कर देगा, 0.7 से ऊपर नहीं जाने देगा। तो इससे ये आगे की सर्किटरी ठीक रहेगी, कोई ख़राब नहीं होगी इसमें। और ये है आपका बाजार, कुछ ट्रांजिस्टर्स प्रॉब्लली बाजार को ड्राइव करने के लिए हो सकता है और दूसरा कुछ फीचर्स को चलाने के लिए, जैसे कि यहाँ पर जो एलईडी बैकलाइट है इसके अंदर, उसको भी चलाने के लिए एक ट्रांजिस्टर प्रॉब्लम यहाँ पर है। और यहाँ पर दो और ट्रांजिस्टर क्यों है पता नहीं चल रहा। यहाँ पर एक पीटीसी थर्मिस्टर है, ये इसकी जो वोल्टेज प्रोब है इसके अंदर ज़्यादा वोल्टेज आ जाने से ये थर्मिस्टर प्रोटेक्ट करता है इसको। तो यही है इसके अंदर में। अब दोस्तों बात करते हैं इसको खरीदे कहाँ से। ए के इन्फो टूल साइट से आप लोग इसको खरीद सकते हैं। इसके अलावा और कई सारे multimeter है इस साइट में और मोबाइल रिपेयरिंग से जुड़ी बहुत सारे सामान इस साइट में मिलता है, तो कुछ भी आप खरीद सकते हैं। तो इस मीटर का जो लिंक है वो मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से जाकर आप इसको ऐड कट करके आपका एड्रेस वगैरह फिल करके डिलीवरी ले सकते हैं आपके घर में। दोस्तों अगर आप कन्फ्यूज है कौन सी multimeter लिया जाए तो मैं एक multimeter रिव्यू का जो प्लेलिस्ट बनाया उसको चेक कीजिए, उससे आपको पता चल जाएगा इन सब मल्टीमीटर्स के अंदर कौन सा बेस्ट है और किसमें क्या-क्या फीचर्स है, प्राइस के हिसाब से आप ले सकते हैं। Thank you for watching, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।